दोस्तों, अगर आपको भी चाहिए सरकारी नौकरी और आप सिर्फ दसवीं तक ही पढ़े हैं तो आप इस Vacancy के लिए फॉर्म को Apply कर सकते हैं। दसवीं पास के लिए यानी मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है इस भर्ती के लिए दसवीं पास बोला गया है और इसका आवेदन देख सकते हैं आठ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। ये Vacancy निकल कर आ रही है दिल्ली की तरफ से, government of NCT of Delhi, यानी दिल्ली गवर्नमेंट में जितने भी डिपार्टमेंट है उन सभी डिपार्टमेंट में जो है ना MTS के पोस्ट पे जो है शानदार भर्ती निकल कर आ चुकी है। अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज जो है Vacancy यहाँ पे दर्शाया गया है और सभी Vacancy में जो है दसवीं पास कैंडिडेट्स फॉर्म को Apply कर सकते हैं, यानी मिनिमम आप दसवीं तक ही पढ़े हैं तो आप इस Vacancy के लिए फॉर्म को Apply कर सकते हैं। तो इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी के बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, Age Limit, Salary क्या है। Salary मत पूछिए फ्रेंड्स, Salary जबरदस्त होने वाली है दसवीं पास पे। दसवीं पास पे इतनी अच्छी Salary जो है आप समझ लीजिए बहुत ही मस्त होता है। अब इसके अलावा हम Selection Process समझेंगे, Syllabus समझेंगे। Selection Process में मात्र एक एग्जाम आपको देना होता है और इस, इस एग्जाम के बेस पे आपका सिलेक्शन होता है, बस that's all, और आपको कोई एग्जाम देने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए समझते हैं इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी के बारे में। वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए, आप लोग वीडियो को पूरा अच्छे से समझते नहीं है ना, जिसकी वजह से आप लोग बहुत सारी चीज़ें मिस कर देते हैं। तो अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट्स हैं और आप इस भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, फॉर्म भरना चाहते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक यहाँ पे देखिए। ये देखिए Vacancy नोटिस जो यहाँ पे जारी किया गया है, combined examination 2024 for multitasking staff, यानी जो है पूरे डिपार्टमेंट को मिलाकर एक कंबाइंड एग्जामिनेशन होगा जो मल्टीटास्किंग स्टाफ पोस्ट के लिए। तो इसी के लिए Vacancy यहाँ पे देखेंगे निकाला गया। पोस्ट कोड आप देखेंगे तो ये वाला रहने वाला है और Application Fee भी मात्र सौ रुपया ही लगता है। अदर स्टेट वाले भी फॉर्म को यहाँ पे Apply करते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होता है। अब यहाँ देखेंगे तो ये जो है Delhi subordinate service selection board, ये एक जो है बोर्ड है, यही जो है एग्जाम आपका कंडक्ट करेगा और इसी के थ्रू जो है आप लोग एग्जाम दीजिएगा, यहीं से आपको फॉर्म को भी भरना है। तो एक जो है जिस तरह से अपने बिहार में बिहार SSC है, उसी तरह से जो है ये भी है Delhi subordinate service selection board जो सिलेक्शन करने का काम करती है, तो इनके द्वारा Vacancy जो है यहाँ पे कंडक्ट करी जा रही है। अब यहाँ देखेंगे तो डिपार्टमेंट का नाम दिया हुआ है और नेम ऑफ पोस्ट दिया हुआ है, तो सभी पोस्ट जो है MTS के हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा friends, Delhi subordinate service selection के बोर्ड के द्वारा मतलब दिल्ली में जो है और भी बहुत सारी Vacancy निकाली गई है एलडीसी के पोस्ट पे। इसके अलावा जो है टीचर की Vacancy निकाली गई है, मतलब बारह हज़ार के आसपास Vacancy जो है DSSSB के द्वारा यानी दिल्ली में निकाली गई है, अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज, एलडीसी ये सब जो पोस्ट है, इसके अलावा ग्रेजुएशन लेवल पे पोस्ट है, टीचर की Vacancy है, नर्सरी टीचर की Vacancy है। तो मैंने ऑलरेडी जो है कवर किया हुआ है, नहीं देखे हैं तो आप यूट्यूब पे जाकर सर्च कर सकते हैं या DS हेल्पिंग लगा के यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, तो Vacancy आपको मिल जाएगी। देखिए वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में एक सौ चौरानवे पदों Vacancy आप देख सकते हैं, लेवल Salary यानी लेवल वन का Salary आपको मिलेगा, मैट्रिक पास, सबके लिए मैट्रिक पास बोला गया है। तो ये यहाँ पे डिपार्टमेंट वाइज Vacancy. अब लोग बहुत सारे बोलेंगे क्या हम अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज फॉर्म को भरेंगे? नहीं, आपको फॉर्म एक ही बार भरना है जब आप फॉर्म भर देंगे ना, उसके बाद से लास्ट में आपसे बोलेगा कि प्रीफरेंस दीजिए, पहला डिपार्टमेंट, दूसरा डिपार्टमेंट, तीसरा डिपार्टमेंट, जितने डिपार्टमेंट है ना यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपको जो पंद्रह डिपार्टमेंट है तो पंद्रह डिपार्टमेंट का आप पोस्ट प्रीफरेंस देंगे। जब आप रिटर्न एग्जाम देंगे ना तो डिपार्टमेंट वाइज आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो ये चीज़ें होती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं अलग से एक वीडियो लेकर आ जाऊंगा कैसे फॉर्म को भरना है। वीडियो आप पहले देख लीजिएगा कि कैसे जो है एक ही बार फॉर्म भर के सभी डिपार्टमेंट का प्रीफरेंस आपको देना है, ये नहीं कि बारी बारी से एक एक करके, नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो है देख रहे हैं ना कंबाइंड एग्जामिनेशन, यहाँ लिखा हुआ देख रहे हैं ना कंबाइंड एग्जामिनेशन है, तो फॉर्म एक ही भरना है और अलग अलग डिपार्टमेंट का प्रीफरेंस आपको देना है। अब यहाँ देखेंगे सोशल वेलफेयर में देखेंगे तो 99 पोस्ट है, ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन में 86 पोस्ट है, प्रिंसिपल अकाउंट ऑफिस में चौंसठ पोस्ट है, लेजिस्लेटिव असेंबली सेक्रेटरी में सचिवालय में बत्तीस पोस्ट है, चीफ इलेक्शन ऑफिसर में सोलह पोस्ट है, Delhi subordinate service selection board यानी इसमें जो है आपका तेरह पोस्ट है। तो इस तरह से Vacancy, प्लानिंग में तेरह पोस्ट है, इस तरह से लैंड एंड बिल्डिंग में सात पोस्ट हैं। तो इस तरह से आपको जो है यहाँ पे दिया गया है किस डिपार्टमेंट में कितनी पोस्ट है, यानी पाँच सौ सड़सठ पदों पर भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। इसका फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है आठ मार्च 2024 रखा गया है। और यहाँ लिखा हुआ है DSSB will conduct examination for making recruitment against vacancy notified है, मतलब डीएसएसबी ही इसका एग्जामिनेशन को कंडक्ट करेगा, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी जो है बता दिया है। Only online application will be accepted, यहाँ लिखा application received by the post या हैंड, ये एक्सेप्ट नहीं करे जाएंगे, तो ऑनलाइन ही आपको फॉर्म को भरना है। अब देखिए एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे अलग अलग दिया गया है कि आ, मतलब किस डिपार्टमेंट में कितनी Vacancy है, उसके लिए Salary क्या है और क्वालिफिकेशन क्या है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि department of women and child development serial number एक की बात करें तो एक सौ चौरानवे पद हैं, कैटेगरी वाइज Vacancy यहाँ पे दिखा दिया गया है। विकलांग के लिए कितना सीट रिजर्व है ये भी दिखा दिया गया है, एक्स सर्विसमैन के लिए, और यहाँ पे एसपी के लिए दस पोस्ट यहाँ पे रिजर्व किया गया है। अब यहाँ देखेंगे तो आपको बताया गया एसेंशियल क्वालिफिकेशन सिर्फ मैट्रिक पास, यानी आप सिर्फ मैट्रिक पास हैं तो आप फॉर्म को भरेंगे। इसके अलावा आप इंटर पास है, ग्रेजुएशन पास है तो भी फॉर्म भर सकते हैं। मैट्रिक के बाद ही तो आप इंटर किए होंगे ना या ग्रेजुएशन किए होंगे ना, तो मैट्रिक पास यहाँ पे है तो फॉर्म को भर सकते हैं। Age Limit की बात करें अठारह से सत्ताईस वर्ष की एज सीमा यहाँ पे रखी गई है। अपर एज में छूट मिलता है, अपर एज में किसको किसको छूट मिलता है तो एस सी एस टी को पाँच साल का, यानी उनका उम्र यहाँ पे पाँच साल और जोड़ दीजिए, यानी बत्तीस साल हो जाएगा, अठारह से बत्तीस साल। ओबीसी को इनका मिल जाता है तीन साल का, तो उनके लिए उम्र सीमा हो जाए अठारह से तीस वर्ष। तो ये सिर्फ जो दिल्ली से बिलोंग करते हैं उन्हीं को ये अपर एज में छूट मिलता है। यहाँ पर लिखा पैराग्राफ आठ पे आप देख सकते हैं, तो हम अभी उस पर चलेंगे। तो अठारह सत्ताईस वर्ष उम्र सीमा होता है और Salary आप देख सकते हैं अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ लेवल वन की Salary होती है, ग्रुप सी आप पोस्ट होते हैं। अगर देखिए इसमें अठारह हज़ार बेसिक स्टार्टिंग Salary यहाँ पे बोला गया ना, तो अगर हम इसमें डी ए पी ए वगैरह ऐड करें तो ये Vacancy आपकी जो है ना सत्ताईस हज़ार प्लस आपकी Salary यहाँ पे देती है। डी ए पी अलाउंसेस, बहुत सारे अलाउंसेस मिलते हैं, तो सभी जोड़ के ना आपकी स्टार्टिंग की बेसिक Salary यहाँ पे देखेंगे तो अठारह हज़ार बोला गया, लेकिन आपको जो अलाउंसेस ऐड वगैरह होगा तो इन हैंड Salary आपको सत्ताईस हज़ार तक आपको मिलेगी। सत्ताईस से तीस हज़ार के बीच आपकी इन हैंड Salary यहाँ पे रहती है। तो ये Salary के मामले में ज़बरदस्त भर्ती है, आप यहाँ देख सकते हैं।
इसके बाद से इसी तरह से सभी डिपार्टमेंट का सीरियल नंबर टू है, इसमें भी सेम वही क्वालिफिकेशन है, मैट्रिक पास, अठारह से छप्पन हज़ार नौ सौ Salary है, अठारह से सत्ताईस वर्ष की उम्र सीमा है, एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा। डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेनिंग में देखेंगे तो यहाँ पे आपको छियासी पोस्ट है, मैट्रिक पास चाहिए, अठारह से अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ लेवल वन की Salary है, अठारह सत्ताईस वर्ष उम्र सीमा है। तो सबका इन्होंने सीरियल वाइज अलग अलग दे रखा है, आप यहाँ देख सकते हैं। Matric pass same salary same यहाँ पे Age Limit. इसके बाद से यहाँ पे सचिवालय में देखेंगे तो matric pass same salary same यहाँ पे Age Limit और एज रिलैक्सेशन छूट भी मिलेगा। इसके वजह से सब जगह मतलब वही रखा गया है, आप यहाँ देख सकते हैं, मतलब इन्होंने अलग अलग दिखाया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं डिपार्टमेंट वाइज इन्होंने दिखाया हुआ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरह से मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे बात आती है, ये सब मैंने ऑलरेडी बता ही दिया, सबका सेम है, आप यहाँ देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो DSSSB की वेबसाइट से आप जाके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। How to Apply, तो इसी वेबसाइट से आपको फॉर्म को भरना है। हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को Apply करना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के बता देंगे। और जो भी आपका लास्ट डेट काउंट करे जाएंगे या जो भी आपका एलिजिबिलिटी काउंट करे जाएंगे वो आपको जो है ना आठ मार्च को ही काउंट करे जाएंगे। इस डेट को आप जो है अपना एलिजिबिलिटी को फुलफिल करने हैं तो आप फॉर्म को Apply करेंगे। यहाँ देखिए आठ मार्च लास्ट डेट पे ये लोग काउंट करेंगे, आपका एज, क्वालिफिकेशन ये सब चीज़ जो है फुलफिल होने चाहिए। Application Fee की बात करें तो मात्र सौ रुपये, यानी जनरल को, ओबीसी को सौ रुपये Application Fee देने होते हैं। बाकी से वुमेन कैंडिडेट्स हो, भले वो किसी कैटेगरी से आती हो, किसी भी राज्य से आती हो, तो महिला को और एस सी एस टी को और विकलांग को, एक्स सर्विसमैन को कोई भी Application Fee नहीं देना होता, उनके लिए फ़ी माफ़ होता है। तो देख रहे हैं ना कितनी अच्छी भर्ती है और फी भी बहुत ही नॉमिनल है। अब यहाँ देखेंगे एग्जामिनेशन का स्कीम, तो मात्र एक एग्जाम देना होता है, टायर वन एग्जाम देना होता है और आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाता है, सिर्फ एक एग्जाम। अब इस एग्जाम में देखेंगे तो आपका जो है दो घंटे का एग्जाम होता है, दो सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं दो सौ मार्क्स के। टोटल मार्क्स यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वगैरह कुछ नहीं होता है, यहाँ लिखा हुआ है एन ए, यहाँ ग्रांड टोटल यानी टू हंड्रेड का आपका जो यहाँ पे एग्जाम होता है, इसमें कोई डिस्क्रिप्शन वगैरह ये सब कुछ नहीं होता है। जैसे SSC का आप लोग फॉर्म भरते हैं तो उसमें डिस्क्रिप्शन वगैरह होता है, तो ऐसा कुछ होता है, तो इसमें नहीं है। अब देख रहे हैं ना टू हंड्रेड का ही आपको यहाँ पे मात्र एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव टाइप आपके जो है यहाँ पे क्वेश्चंस होते हैं और ये सॉल्व करना है, अच्छा मार्क्स बनेगा तो आप सिलेक्ट हो जाएंगे। अब इसमें देखेंगे Syllabus की बात किया गया है तो जनरल अवेयरनेस के से आपके चालीस मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से आपको जो है चालीस क्वेश्चन आएंगे, इसके बाद अर्थमेटिक न्यूमेरिकल एबिलिटी से चालीस question, test of Hindi language and comprehension से चालीस question, test of English language and comprehension से चालीस क्वेश्चन। तो ये आपके हिंदी, इंग्लिश और न्यूमेरिकल एबिलिटी, इसके वजह से रीजनिंग एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस, इसकी वजह से जनरल अवेयरनेस, तो ये सारे आपके जो है Syllabus रहने वाले हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि बता दिया गया है। इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका एग्जाम होता है। अगर कोई इंग्लिश लैंग्वेज का ही है तो वो इंग्लिश का ही होगा वहाँ पे। इसके बाद से यहाँ पे बोला गया कि निगेटिव मार्किंग यहाँ पे होगा जीरो पॉइंट टू फाइव का, तो ये आपका अप्लीकेबल रहेगा। यहाँ लिखा हुआ है स्किल टेस्ट या इंडोर्समेंट टेस्ट Will be taken as a per requirement of job. कहीं कहीं पे क्या होता है कि स्किल टेस्ट भी कंडक्ट करे जा सकते हैं आपका रिटन एग्जाम देने के बाद, तो वो अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट हो सकता है, लेकिन न के बराबर होता है। अब पोस्ट प्रेफरेंस देखिए यहाँ पे बता दिया गया, तो मैंने आपको बताया ना कि जब आप फॉर्म भरेंगे उसी समय आपको पोस्ट प्रेफरेंस देना होगा। तो मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है, पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं। अगर सही से पोस्ट प्रेफरेंस नहीं देंगे तो फिर आपको कोई भी दिक्कत, मतलब दिक्कत हो सकता है आगे चल के, आप बहुत ज़्यादा पछताएंगे कि मैं अच्छे से पोस्ट प्रेफरेंस नहीं दिया। मोड ऑफ सिलेक्शन तो बोला गया कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के बेस पे आपका जो है यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन होगा। मल्टीपल फेज में अगर एग्जाम्स होते हैं तो नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे मार्क्स आपके होंगे, इसके वजह से यहाँ पे कुछ खास जानकारी नहीं दिया गया है। Reservation benefits S C S T O B C E W S विकलांग ex serviceman other special category को यहाँ पे दिया जाएगा और जो दिल्ली के निवासी हैं उन्हीं को यहाँ पे मिलता है। बाकी अदर स्टेट वालों को रिजर्वेशन यहाँ पे नहीं मिलता है, लेकिन वो फॉर्म को भरते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो एज रिलैक्सेशन मैंने ऑलरेडी बताया कि पाँच ईयर्स का एस सी एस टी को अपर एज में मिलता है और ओबीसी को तीन ईयर्स का अपर एज में छूट यहाँ पे मिल जाता है। ये सारी चीज़ें हैं। देखिए यहाँ पे the cut off date will be closing date of publication, मतलब जो आपका एज काउंट करे जाएंगे, जो आपका क्वालिफिकेशन काउंट करे जाएंगे, वो लास्ट डेट पे जो है काउंट करे जाएंगे, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया है। तो ये सारी Vacancy की जानकारी थी फ्रेंड्स। I hope आपको जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा फ्रेंड्स, हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कि कैसे इसके लिए फॉर्म को Apply करना है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। आपका दिन शुभ हो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।